मेरा नाम वंदना सिंह है। इस वीडियो में हम देखेंगे यूपीपीएससी 2023 के लिए तीन ऐसी चीजें जो आपको करनी जरूरी हैं, जो आपको कट ऑफ निकालने में जो है बहुत ज्यादा हेल्प करेंगी। तीन ऐसी चीजें हम उसको डिस्कस करेंगे। तो ये प्रीलिम्स 2023 कोर्स है। इस नंबर पे व्हाट्सएप और टेलीग्राम करके आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। सारी डिटेल्स जो हैं यहाँ दी हुई हैं। और जो 2020 का कोर्स था उससे डायरेक्ट 93 क्वेश्चन आए थे। नीचे पीडीएफ होगी, वहां से आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं। तो देखिए, आप जो है अभी अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे, आपने स्टैंडर्ड बुक पढ़ रखी होंगी, आप उनका रिवीजन भी कर रहे होंगे, साथ में टेस्ट सीरीज भी लगा रहे होंगे। Test series is very must. जितने भी नए टाइप के क्वेश्चन होते हैं उनको कैटर करने में टेस्ट सीरीज बहुत हेल्प करती है। तो ये सारी चीजें कर रहे होंगे, लेकिन तीन ऐसी चीजें, थ्री थिंग्स ऐसी कौन सी हैं जो करना बहुत जरूरी है। अप्रोक्सीमेटली यहां से मिनिमम जो है, मिनिमम 60 क्वेश्चंस यहां से आते हैं। 60, 60 से ज्यादा भी हो सकता है, लेकिन मिनिमम जो है 60 क्वेश्चन इन तीन चीजों से आ, आ जाते हैं। तो इसमें पहली चीज क्या है? पहली चीज है previous year question. Previous year question. तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना बहुत जरूरी है, क्योंकि क्वेश्चन जो है आराम से रिपीट होते हैं। कम से कम 20-25 क्वेश्चन जो है मिनिमम आराम से रिपीट हो जाते हैं। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने के लिए आप कौन सी सोर्स यूज कर सकते हैं? पहला हो गया घटना चक्र, दूसरा हो गया, दूसरी सोर्स हो गई आपके पास यूथ कंपटीशन की प्रीवियस ईयर बुक आती है, उसमें सिर्फ यूपीपीएससी के, मतलब यूपीपीसीएस के जो है उसके ही क्वेश्चन होते हैं सिर्फ। यूथ कंपटीशन में पीसीएस के क्वेश्चन होते हैं, उत्तर प्रदेश पीसीएस, पीसीएस के। तो ये घटना चक्र हो गई, यूथ कंपटीशन हो गई, ये प्रीवियस ईयर है। तो ऑलरेडी अगर आपने आपकी स्टैंडर्ड बुक सारी कंप्लीट हो चुकी हैं, आपने उनका अच्छे से रिवाइज करा, आपकी चीजें कंसोलिडेट हैं, तब आप घटना चक्र जो है उसको रेफर कर सकते हैं। अगर अभी भी आप स्टैंडर्ड बुक अपनी सारी कंप्लीट नहीं कर पाए हैं, अभी भी उनको पढ़ रहे हैं, स्टैंडर्ड बुक सारी कंप्लीट नहीं हुई है, अभी भी उनको पढ़ रहे हैं, सारी चीजें तैयार कर रहे हैं, नोट्स पढ़ रहे हैं, साथ में आपके नोट्स भी कंप्लीट नहीं हुए हैं, उनको भी आप अगर पढ़ रहे हैं तो उसके लिए जो है यूथ कंपटीशन वाली बुक जो है उसको रेफर कर सकते हैं। लास्ट थर्टी इयर्स के क्वेश्चन है इसमें, और सिर्फ जो है यूपीपीएससी के क्वेश्चन है इसमें लास्ट थर्टी इयर्स के, तो आप इस बुक को रेफर कर सकते हैं। तो इस तरह से घटना चक्र और यूथ कंपटीशन कौन-कौन रेफर कर सकते हैं ये हम डिस्कस कर लिया। अगर किसी को कोई डाउट है इसमें तो वो पूछ सकता है। दूसरी चीज क्या है सबसे इंपॉर्टेंट, लूसेंट जीके। लूसेंट जीके जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लूसेंट जीके में जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है एंशिएंट एंड मिडिवल हिस्ट्री बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है, बहुत अच्छे से दे रखा है, यहाँ से पढ़िए एंशिएंट एंड मिडिवल हिस्ट्री। और बाकी सारी चीजों को रिवाइज करने में जो है लूसेंट जीके आपकी हेल्प करेगी। रिवाइज किसमें? मॉडर्न हिस्ट्री का रिवीजन, ज्योग्राफी में इतना कुछ दे नहीं रखा लेकिन काफी हद तक दे रखा है। रीजनल ज्योग्राफी जो है, रीजनल और मैपिंग में जो है थोड़ी हेल्प कर देगा, इसमें हेल्प कर देगा। साइंस में कर देगा, लेकिन साइंस जो है आप जो नीली वाली किताब आती है, ब्लू वाली, जिसके मैंने वीडियोस बना रखे हैं, आप उससे साइंस करना, इससे मत करना। जो लूसेंट जनरल साइंस की बुक आती है, लूसेंट जनरल साइंस की, आप वहां से साइंस करना। इकोनॉमी में कैसे हेल्प करेगा, इकोनॉमी में कैसे हेल्प करेगा, बहुत सारी स्कीम्स इसमें दे रखी हैं इकोनॉमी की, जो डायरेक्ट आ जाती है प्रीवियस स्कीम, तो वहां भी इसमें आपका जो है हेल्प करेगा। पॉलिटी में जो है सारे आर्टिकल्स और इन सारी चीजों को जो है बहुत शॉर्ट में दे रखा है, तो रिवीजन करने में जो है, रिवाइज करने में ये पॉलिटी का रिवीजन हो गया, ज्योग्राफी का रीजनल और मैपिंग हो गया, इन सारी चीजों को हिस्ट्री में एंशिएंट और मेडिवल तो यहाँ से पढ़नी ही है पूरी, एंशिएंट और मेडिवल, मॉडर्न हिस्ट्री, ये मॉडर्न हिस्ट्री में भी हेल्प करेगा। इस टाइप से जो है इन सारी चीजों में जो है आपको ये हेल्प करने वाली है लूसेंट जीके। अब तीसरी चीज क्या हो गई, अच्छा पहले इससे पहले हम देख लेते हैं, तो घटना चक्र, घटना चक्र बोले या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बोले, अगर आप यूथ कंपटीशन का कर रहे हैं, प्लस लूसेंट, इससे कम से कम मिनिमम 40 क्वेश्चंस आराम से आ जाते हैं। 40 से जो है 60 भी हो सकता है, 40 से 55 भी हो सकता है, 40 तो मिनिमम यहां से आएंगे ही, मिनिमम क्वेश्चन यहां से 40 जो मिनिमम क्वेश्चन है वहां यहां से आएंगे ही, 40 से ज्यादा भी हो सकता है, 60 क्वेश्चन तक ये जा सकता है। तो आपके जो है यहाँ से एक बहुत ज्यादा मेजर चंक जो है आपका हो जाएगा, क्योंकि 90 क्वेश्चन आपको चाहिए, 90 क्वेश्चन में आराम से जो है आपका जो है एग्जाम जो है क्लियर हो जाता है। 90 क्वेश्चन भी अगर आपने सही कर लिए तो आप 40 से 60 क्वेश्चन जब यहां से इन दो सोर्सेज से कर पा रहे हो तो ये जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 40 से 50, 40 से 50 अगर 90 क्वेश्चन भी कर लेते हो तो आपके अप्रोक्सीमेटली 119, 120 नंबर हो जाते हैं, तो आराम से कट ऑफ निकल जाएगा। तो 40 से 60, 55 क्वेश्चन आराम से यहां से हो जा रहे हैं। तो अब तीसरी चीज डिस्कस करने से पहले हम ये देख लेते हैं कि आप ये सोचेंगे कि ये तो फिर यही तीन सोर्सेस कर लें। देखो ये तीन सोर्सेस कर लो, लेकिन इन तीनों सोर्सेस को आपने जो पढ़ा है सब कुछ याद करना थोड़ा मुश्किल होगा। मतलब आपको जो एग्जाम में सब कुछ याद आ जाए तो ये थोड़ा मुश्किल होता है। तो इसलिए जो है स्टैंडर्ड बुक पढ़ना, स्टैंडर्ड बुक पढ़ना, और टेस्ट सीरीज करना भी जो है जरूरी है, लेकिन आप इन तीन जो ये तीन सोर्सेज हैं इनको नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। तीसरी सोर्सेज क्या है? तीसरा सोर्स है monthly current affairs. Monthly current affairs, तो मंथली करंट अफेयर्स आप एएसयूपीपीएससी के कर सकते हैं। आपने ये कर लिया, this is more than sufficient, इसके अलावा कुछ और करने की जरूरत नहीं है। अदरवाइज मैंने एक स्ट्रैटेजी वीडियो बना रखी है करंट अफेयर की, आप उसको देख सकते हैं, इस स्ट्रैटेजी वीडियो को आप देख सकते हैं। तो अगर एएसयूपीपीएससी के करंट अफेयर कर लिया, this is more than sufficient. नीचे पीडीएफ होगी प्रेडिक्शन वाली, तो आप देख सकते हैं पिछली बार जो है सारे करंट अफेयर्स ऑलमोस्ट 96% करंट अफेयर इस सोर्स से ही आए थे, एएसयूपीपीएससी से। अब ये बात है कि मंथली करंट अफेयर्स क्यों? देखो मंथली करंट अफेयर्स इसलिए क्योंकि जब आप ईयरली करंट अफेयर्स पढ़ते हैं तो उसमें बहुत सारी चीजें जो है छूट जाती हैं, बहुत सारी चीजें छूट जाती हैं और उसके लिए आपको जो है एक सेकेंडरी सोर्स भी जो है रेफर करना पड़ता है। तो सेकेंडरी सोर्स भी रेफर करना पड़ता है। तो ईयरली जो है आप ईयरली जो है पढ़िए, लेकिन वो सिर्फ रिवीजन के लिए पढ़िए। लेकिन अगर आप एएसयूपीपीएससी पढ़ रहे हैं तो आपको कुछ भी, कोई भी मैगजीन पढ़ने की जरूरत नहीं है। आपको ना घटना सार पढ़ने की जरूरत है, ना दृष्टि पढ़ने की जरूरत है, ना घटना चक्र पढ़ने की जरूरत है, ना आई दृष्टि जो लास्ट में आती है आई दृष्टि वो भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। कोई भी मैगजीन पढ़ने की जरूरत, जरूरत नहीं है। ASUPPSC is more than sufficient. Current affairs आप यहाँ से कर सकते हो। अदरवाइज स्ट्रैटेजी वीडियो में देख लेना, अगर कोई सेल्फ स्टडी कर रहा है तो वो कैसे पढ़े। तो ईयरली जो है मैं बोलूंगी एएसयूपीपीएससी वाला कोर्स ले रहे हो तो बिल्कुल ही अवॉइड करो। अगर नहीं ले रहे हो एएसयूपीपीएससी वाला तो फिर उसके बाद ईयरली जो करंट अफेयर्स है उनको सिर्फ रिविजन के लिए रखना, इस पे टोटली रिलाय मत होना। मंथली करंट अफेयर्स करते जाओ, मंथली करंट अफेयर्स करते रहो और ईयरली जो है वो रिवीजन के लिए रखना। अगर ये वाला सोर्स यूज कर रहे हो तो कुछ और करने की जरूरत नहीं है। This is more than sufficient, more than sufficient. 96% से ज्यादा ही क्वेश्चन यहां से आए थे। तो आपके तीन सोर्सेज क्या हो गए? पहला हो गया प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, दूसरा हो गया लूसेंट जीके कैसे पढ़नी है वो हमने देख ली, तीसरा हो गया करंट अफेयर्स। अब देखिए करंट अफेयर्स जो है ऑलमोस्ट मतलब हर बार कम से कम 25 से 30 क्वेश्चन आते हैं, 25 से 30 क्वेश्चन मिनिमम है। ये जो है रेंज 35 तक भी हो सकती है। तो 25 से 35 क्वेश्चन ये आराम से, तो आप ये मिनिमम भी अगर लगा के देखें कि 25 क्वेश्चन आपके हो गए करंट अफेयर्स के, और वो मिनिमम लगा के देख लेते हैं 45 क्वेश्चन हो गए आपके, अ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और प्लस लूसेंट जीके से।
तो कम से कम ये सत्तर क्वेश्चन तो यहाँ से ही हो गए। मिनिमम भी देख लें तो साठ क्वेश्चन अगर आप सिक्सटी, सत्तर क्वेश्चन है और अगर दस क्वेश्चन में कुछ गलती भी करके आते हो तो सिक्सटी क्वेश्चन जो है आराम से आप बिल्कुल यहाँ से बिल्कुल सही करके आ सकते हो। तो ये सेवेंटी से एट्टी जाएगा, सेवेंटी से एट्टी क्वेश्चन आराम से यहाँ से जाएंगे। लेकिन मैं पहले ही बता रही हूँ, स्टैंडर्ड सोर्स जरूर पढ़िएगा, क्योंकि आ, सिर्फ आपको एट्टी क्वेश्चन अटेम्प्ट करके नहीं आने हैं, अटेम्प्ट आपको ज्यादा करके आने हैं, कम से कम one thirty, one thirty five, one forty, तो इस टाइप से अटेम्प्ट करके आने हैं। तो इस इससे अटेम्प्ट हो जाएंगे आपके अस्सी से नब्बे क्वेश्चन, लेकिन आप पेपर पूरा सॉल्व नहीं कर पाओगे। अस्सी से नब्बे क्वेश्चन आपके पूरे सही होने चाहिए, उसके लिए आपको स्टैंडर्ड बुक और टेस्ट सीरीज जरूर करनी पड़ेगी। इन तीनों सोर्सेज को कर लोगे तो एक बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस आ जाएगा। तो इन तीनों सोर्सेज को बिल्कुल अवॉइड मत करना। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो गया आपका, लूसेंट जी के हो गया और करंट अफेयर्स हो गए। These are the must sources to crack this exam. तो इन एग्जाम को क्रैक करने के लिए ये सबसे ज्यादा मस्ट सोर्सेज है। मुझे लगता है आपको क्लियर होगा। अगर कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता सकते हैं, या फिर कोई भी अगर कोई क्वेरी है, कोई और क्वेश्चन पूछना है, कुछ और चीजें, तो आप मुझे बता सकते हैं। और बाकी जो है ये ASUPPSC का कोर्स है एंड इस नंबर पे व्हाट्सएप या टेलीग्राम करके इसको ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you and all the best.